मित्रों सुप्रभात, जय माता दी। बड़े ही सुंदर दिन चल रहे हैं navratri के। आज तृतीय दिवस है। चारों तरफ मां की भक्ति का आलोक छाया हुआ है, दिव्य वातावरण हो गया है। तो चैत्र मास की navratri के तीसरे दिन हम मां चंद्रघंटा की आराधना करते हैं, जो कि भगवती की तीसरी दिव्य शक्ति है। इन्हें पापों की विनाशिनी कहा जाता है। navratri के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की उपासना करने से साहस आता है, पराक्रम आता है। हमें मां विशेष पराक्रमी होने का वरदान देती हैं। मां की कथा है कि युद्ध मुद्रा में सिंह पर विराजमान मां चंद्रघंटा के हाथों में तलवार, त्रिशूल, धनुष और गदा विराजमान होते हैं। मां के माथे पर घंटे के आकार में अर्ध चंद्र विराजमान है, इसीलिए इनका दिव्य नाम चंद्रघंटा कहलाता है। शास्त्रों के अनुसार मां चंद्रघंटा ने राक्षसों के संहार के लिए अवतार लिया था। इनमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों देवों की शक्तियों का समायोजन मिलता है। मां चंद्रघंटा की पूजा में लाल और नारंगी रंग को अधिक प्रयोग करना चाहिए, इससे मां बहुत प्रसन्न होती हैं। माता रानी को लाल चंदन, लाल चुनरी, लाल फूल और लाल फल जैसे कि सेब इत्यादि अर्पित करने से मां सारी इच्छाओं की पूर्ति कर देती है। मां को दूध से बनी मिठाइयों का भोग लगाना चाहिए, उसके बाद मां की आरती करनी चाहिए। इस तरह पूजा करने से मां चंद्रघंटा प्रसन्न होती हैं। साहस, सौम्यता और विनम्रता में हमारे अंदर एक वृद्धि का भाव जगा देती हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मित्रों के navratri के तीसरे दिन मां दुर्गा की पूजा, उनका क्या उपाय करें आपकी राशि के अनुसार, जिससे कि आप मां की कृपा को अधिक से अधिक प्राप्त कर सकें। शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों से। मेष राशि वालों, आज आप मां की उपासना पीले रंग के वस्त्र धारण करके करें। आज आप मां को गुड़ का भोग लगाएं, साथ ही ओम ह्रीम नमः का जप करिएगा, इससे धन संबंधी सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं वृष राशि की तरफ। वृष राशि वालों, आज आप मां को गूगल की धूनी से उनकी आरती करें, पूजा करें। गूगल की धूनी आज आप अवश्य जलाएं मां के समक्ष, इससे आपकी सारी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। साथ ही आप ओम श्रीम अंबिकाय नमः का जप करें, आशातीत लाभ होगा। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, आज आप मां की पूजा चंदन से बनी अगरबत्ती से करें। आरती के समय चंदन से बनी अगरबत्ती का इस्तेमाल कीजिएगा, इससे आपको कर्ज से मुक्ति मिलेगी। साथ ही आप ओम एम नमा का यथाशक्ति जप कीजिएगा, कॉन्फिडेंस में बढ़ोतरी होगी। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, आज आप देवी मंदिर जाकर मां के सामने चार नींबू काट कर रख दीजिएगा, जिंदगी की कठिन से कठिन परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। साथ ही ओम क्लीम नमा का यथाशक्ति जप कीजिएगा, पराक्रम खूब बढ़ेगा। सिंह राशि वालों, आज आप मां दुर्गा को काला धागा तथा गुलाब के फूल अर्पित करें। साथ ही ओम क्रीम क्रीम फट स्वाहा इस मंत्र का अधिक से अधिक जप करने से आपकी पुरानी से पुरानी बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, आज आप मां को लड्डुओं का भोग लगाएं, इससे आपको बीमारी से मुक्ति मिलेगी। साथ ही मां के दिव्य मंत्र ओम त्रि त्रिनेत्राय नमः का जप करें, लाभ होगा। तुला राशि वालों, देवी के चरणों में आज आप सफेद अबीर को अर्पित कीजिएगा तथा ओम हलीम नमा का जप कीजिएगा। इससे जो भी आपकी कर्ज की समस्या है या रोग की समस्या है उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, आज आप मां को बर्फी का प्रसाद चढ़ाएं, बर्फी के प्रसाद का भोग लगाएं, उसे मंदिर के बाहर बांटें, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। मंत्र है आपके लिए ओम दिव्ये नमः, यथाशक्ति जप करें, कल्याण होगा। आगे बढ़ते हैं धनु राशि की तरफ। धनु राशि वालों, आज मां के सामने, मां की मूर्ति के समक्ष आप दो मुंह वाला दीपक जलाएं, इससे आपके कार्य में आने वाली सारी बाधाएं दूर होंगी, नौकरी में तरक्की होगी। दिव्य मंत्र है ओम शक्तये नमः, मंत्र जपिए, शक्ति बढ़ जाएगी। मकर राशि वालों, आज आपको मां दुर्गा की आराधना सफेद फूलों से करनी चाहिए। सफेद फूल मां को अर्पित कीजिएगा। साथ ही ओम लीम नमः का जप कीजिएगा, इससे आपको अपनी संतान पक्ष से कोई ना कोई खुशखबरी अवश्य मिलेगी। आगे बढ़ते हैं कुंभ राशि की तरफ। कुंभ राशि वालों, आज आप मां को भावना से भरकर नारियल अर्पित कीजिएगा। साथ ही ओम त्रिनेत्राय नमः का जप कीजिएगा, देखिएगा कि आपको कितना धन लाभ होगा।
काल पुरुष की अंतिम राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों, आज आप सफेद रंग के वस्त्र पहनकर दुर्गा मंदिर में जाएं, तीन बार घंटी बजाएं तथा वहां बैठकर यथाशक्ति ओम क्लीम एम नमा का जप करेंगे तो ऐसा करने से आपको रोग शांति होगी, साथ ही कार्यों में आने वाली बाधाएं दूर हो जाएंगी। तो प्यारे मित्रों, ये थी राशि अनुसार उपायों की सलाह। नवरात्रों की इन सुंदर घड़ियों को और भी दिव्य बनाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। कल मैं फिर एक नए कार्यक्रम के साथ उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए मां की भक्ति में लीन रहें। जय माता दी।